अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आज हमारे साथ ख़ास मेहमान मौजूद हैं विनय दुबे साहब, बम्बई के सामाजिक खिदमतगार हैं, सोशल एक्टिविस्ट और फिर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हैं, लाखों फॉलोअर्स हैं और बेबाकी से राय रखने के लिए वह काफ़ी मशहूर हैं। कोरोना के दौरान मज़दूरों को उकसाने का भी इन पर इल्ज़ाम लगाया गया, लिहाजा किसी तरह से किसी भी दबाव में, किसी भी हुकूमत के दबाव में न आते हुए वो अपनी बेबाक राय रखने के लिए मशहूर हैं। आज हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में वो मौजूद हैं। आपका ये दूसरी मर्तबा है सर बेलगाम शहराना, आपका खैर मकदम सर। मौजूदा हालात पर ही हम बात कर सकते हैं क्योंकि मौजूदा हालात का ही रोना हमारे पास सामने है। तो लिहाजा रामनवमी के मौके पर जो फसादात बर्पा किए गए, पिछले साल भी किए गए थे, इस साल भी, और बिहार में जो नालंदा में कुरान करीम जलाई गई उस पर भी आपने बेबाकी से राय रखी है, मैंने देखा आपका वीडियो। सर ये कहाँ तक रुकेगा सर? इस तरह से जिस तेज़ी के साथ ये नफ़रत की आग भड़काई जा रही है तो ये कहाँ तक रुकेगा? आप कैसे इसे देखते हैं और इसे रोकने के लिए क्या तदाबीर इख्तियार किए जा सकते हैं?
देखिए, हमारी जो कायनात है, हमारी जो प्रकृति है, उसने हर चीज़ की व्यवस्था की हुई है। कोई ये कह दे कि नहीं सूरज निकलेगा मैं उसे रोक दूंगा, सूर्यास्त नहीं होने दूंगा, तो ये मुमकिन नहीं है। बदलाव प्रकृति का नियम है, वैसा ही एक ये दौर भी गुजरेगा ही। ये ऐसा कोई दौर नहीं है जो हमेशा रह जाएगा। एक थोड़ा सा कुछ नफ़रतबाज लोगों की वजह से, जिनके हाथ में हम बोलते हैं ना कि बंदर के हाथ में आपने बंदूक दे दी है तो तो कहीं भी गोली चलाएगा ही। तो बस वही हो रहा है हमारे देश में। और रही बात किसी भी तरीके के भी, मैं भी कल हनुमान जयंती थी मेरे मुंबई में, हर साल ऑर्गेनाइज़ करता हूँ। कल करीबन पचास हज़ार लोगों का प्रोग्राम मैंने कल किया वहाँ पे रात में। मैंने ना मस्जिद के बाहर जाके नारे लगवाए, मैंने ना मस्जिद के बाहर जाके तलवारें लहराई, ना मैंने मस्जिद के बाहर जाके मुसलमानों को गालियाँ दी, न मैंने मस्जिद के बाहर जाके कुरान जलाई या कुरान को कुछ अपशब्द कहे। इसके बिना भी हनुमान जयंती मैंने बहुत शानदार तरीके से निभाया। मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस तरह से भी किसी भी तरह की शोभा यात्रा या किसी भी भगवान की प्रार्थना या पूजा की जा सकती है।
नहीं, ये जो नए भक्त आए हैं, जो अपने आप को राम भक्त कहते हैं, वो बजाय मंदिर की तरफ जाने के या मस्जिदों की तरफ जाने का एक नया ट्रेंड देखा जा रहा है क्या?
नहीं, वो भक्त नहीं। नहीं, देखिए, ये कोई भक्त नहीं है। ये एक्चुअली एक पार्टी के तीन सौ चार सौ रुपया दिहाड़ी की लाई हुई भीड़ है। मेरे प्रभु श्री राम मंदिर में बसते हैं। मस्जिद के दरवाजे पे जाके मुजरा करने का किसी भक्त का मैंने नहीं देखा, आज तक का इतिहास नहीं रहा है। मेरे को एक बात बताइए, इतने बड़े ये राम भक्त होते हैं जैसे ये कहते हैं, तो कोई साधु संत क्यों नहीं जाता इनकी रैलियों में?
अमित शाह का लड़के को कभी आपने डीजे पे नाचते हुए देखा है? क्या राजनाथ सिंह जी के वो जो विधायक लड़के हैं पंकज भाई, अच्छे दोस्त हैं, उनको क्या आपने कभी मस्जिद के बाहर तलवार लहराते हुए देखा है?
ये बहुत अच्छी बात कही आपने। कहीं पर भी जो है ये नेता के लीडर के बच्चे जो है इस
देखिए, दिक्कत क्या है सर, देश में बेरोज़गारी बहुत है। अभी जो नौजवान है उसको कुछ हाथों में कोई काम नहीं है, कुछ करने के लिए नहीं है। दिन भर वो बैठ के सोशल मीडिया पे बकचोदी करेंगे और जब शोभा, वो भी बेचारे साल में एक बार इंतज़ार करते हैं कि शोभा यात्रा आएगी, कम से कम डीजे का गाना सुनने का मिलेगा। उनकी औकात नहीं है ना कि कभी कोई गाना डीजे बना के वो सुन ले, नाच ले। उनकी हैसियत नहीं है कि कहीं मतलब पूजा पाठ कर लें।
तो इसी मौके की तलाश में।
दो पाँच सौ रुपया बांट देते हैं, जैसे चुनाव में, जैसे रैलियों में भीड़ जमा होती है, दो पाँच सौ रुपया दे के भीड़ जमा की जाती है, वैसे ये आजकल का ट्रेंड हो गया है। और उनको यही बोला जाता है कि भैया हमारे जो हमारे जो प्रभु राम है, मैं भी सनातनी हूँ, मेरे प्रभु राम मंदिर में बैठते हैं और ये इनके जो जिस तरह से ये पूजा पाठ करते हैं, ये मस्जिदों के गेट पे जाके मुजरा करते हैं। वो मुजरा करने का जो शौकिया उनको जो मुजरापन है, वो उसका पाँच सौ रुपया, तीन सौ रुपया दिहाड़ी लेते हैं, वो अपना काम कर रहे हैं।
सर उमूमन ये देखा जाता है कि जिस तरह से आपने बताया कि नेता के लोग, नेता के बच्चे तो इस दंगा फसाद में वगैरह रहते भी नहीं, लेकिन ये अब नया ये भी देखा जा रहा है कि बहुजन समाज को भड़काया जाता है, बहुजन समाज के लोग इसमें आगे आगे पेश नजर आते हैं।
नहीं जाते।
जैसा आपने कहा बेरोजगारी।
देखिए, मैं मैं एक चीज़ जानता हूँ कि ये आप अपने आप को पहले ना जाति से हटा के हिंदू कहलाना चाहते हैं।
जी हाँ।
मैं मैं बोलना चाहता हूँ कि भैया उन तमाम मेरे दलित समाज के लोगों को कहना चाहता हूँ कि आप आइए मंदिरों में, आप, मैं आपको, मैं एक ब्राह्मण हूँ, सनातनी हूँ, मैं आपको स्वागत करता हूँ कि आप आके मेरे हनुमान जी को, मेरे प्रभु श्री राम की सेवा करिए।
हम्म,
आप हिंदू हैं, मैं आपको उस हिंदू के नाते बुलाता हूँ, क्या आप आएंगे? ये आपको जब सम्मान देने की बात आती है तब आपको दलित बना देते हैं।
जी।
जब आपको अधिकार देने की बात आती है, कहीं भी आप पोस्टिंग निकालिए, एस डी एम्स की पोस्टिंग निकालिए, किसी भी सरकारी पोस्ट पे निकालिए, आपको सबसे ज़्यादा सवर्ण दिखाई देंगे, ब्राह्मण राजपूत दिखाई देंगे। सारे बड़े अधिकारी आपको, उनको, इनको क्यों नहीं प्रमोट किया जाता? ये भी तो हिंदू हैं। सबसे आगे रैलियों में तलवार लेके या जिस तरह से भी आरोप लगते हैं कि ये दलित समाज के बच्चे उसमें जाते हैं, तो मैं बोलना चाहता हूँ उनको हक दीजिए ना आप। आप क्या सिर्फ उनको नचवाने के लिए ही रखे हैं? इनका लड़का I P S I P S नहीं बनेगा, इनको आप प्रमोट नहीं करेंगे, प्रमोट होंगे तिवारी जी, शुक्ला जी और सिंह साहब। ये
नहीं, दूसरा ये भी है कि मंदिरों में दाखिला नहीं दिया जाता, घोड़ी पे चढ़ना नहीं देता।
मैं स्वागत करता हूँ, आप आइए ना, मैं बुलाता हूँ आपको, देखता हूँ कौन रोकता है। ये देश बाबा साहेब आम्बेडकर के संविधान से चलेगा सर, जिन्होंने बहुत स्पष्ट लाइन में कहा है कि किसी को भी एक दूसरे से भेदभाव करने का अधिकार नहीं है, सब एक समान है, सबको अधिकार एक समान मिले।
नहीं, कहने में बहुत आसान है कि ये बाबा साहब अम्बेडकर का, लेकिन लेकिन संविधान, ये संविधान को संसद के बगल में जलाया जाता है और पूरा भारत खामोश रहता है।
देखिए, मुझे एक बात बताइए, देखिए हमारे पास इस समय ना नपुंसकों की सरकार है। अगर सही में एक्चुअल कोई सरकार होती ना तो संविधान को हाथ लगाने वाले की औकात दिखा दी जाती। वो तो सब नल्ले बैठे हुए हैं ना सर, उनको, उनके, अगर उनके बस का होता तो कोई ऐसा अपना परिवार छोड़ के भागता, पैंतीस साल भीख मांगता। आदमी के अंदर करने का जिगरा, और मैं देखिए परिवार संभाल रहा हूँ, मेरी तीन बेटियाँ हैं, मैं अपना घर भी चला रहा हूँ, समाज भी देख रहा हूँ, मैं भाग नहीं सकता ना। अब नल्ले लोगों के हाथ में आप कुर्सी दे दोगे तो उनसे क्या उम्मीद लगाओगे? उनके घर के नीचे अगर जाके आप कुछ ऐसा सौदा कर लो तो ये कुछ कार्रवाई नहीं कर सकते, इनके पास औकात नहीं है कार्रवाई करने की। है दम तो लगा लीजिए ना, रोज़ सुबह शाम बहुत सारे यति नरसिंहानंद को कर लीजिए कार्रवाई, रोज़ आके संविधान के दायरे के बाहर जाके बात करेगा। मैं बोलता हूँ नरेंद्र मोदी नहीं, अमित शाह की भी औकात नहीं है कि यति नरसिंहानंद का कुछ कर ले। अगर औकात होता तो करके दिखाएं, हम भी देखना चाहते हैं।
तो फिर कैसे संविधान को बचाया जाए?
सर मैंने बोला ना, प्रकृति अपना ज़रिया बना लेती है। अगर आप सड़क पे एक बोतल पानी गिरा दोगे ना तो पानी रास्ता बना के अपना जगह निकल जाएगा। ये वो दौर है जहाँ पर हमें, आपको लग रहा होगा कि कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, बट ऐसा नहीं होता है। ऊपर वाले की लाठी ऐसी चलती है ना कि अच्छे अच्छे से ठिकाने लग जाते हैं सर। अभी एक बिहार का यूट्यूबर था, अपने आप को भगवान समझ बैठा था, सरकारें गिराना, मतलब जिस लोकतंत्र ने करोड़ों लोगों ने मिलकर सरकार बनाई, उसको इकलौता आदमी गिराने का चैलेंज करा तो ऊपर वाले की लाठी चली है। आज रासुका में जाके रो रहा है बेचारा। तकलीफ होती है ऐसे लोगों को देख के।
नहीं, आप बेबाकी से राय रखते हैं, आप पर भी कई बार इल्ज़ामात किए, हमले भी हुए हैं सर। हाँ, फिर आपके यहाँ तक कि आपको मुसलमान होने की भी बात कही गई, तो ये
क्या गलत है सर? मेरे को मुसलमान बोलने से मुझे क्या आपत्ति है? मेरा देश का नागरिक, आप मुझे दलित बोलिए, आप मुझे मुसलमान बोलिए, आप मुझे मारवाड़ी बोलिए, क्या दिक्कत है? दिक्कत उनको होती है ना कि इसको मुसलमान बोला ये चिढ़ क्यों नहीं रहा है। मैं क्यों चिढ़ूंगा? वो मुझे चिढ़ाने की कोशिश करे, मुझे घंटा फर्क नहीं पड़ता। नरेंद्र मोदी जी पठान का बच्चा हो सकते हैं, मैं मुसलमान का बच्चा नहीं हो सकता। मोदी जी तो खुद बोले ना मैं पठान का बच्चा हूँ, जहाँ जाते हैं वहाँ के बच्चे हो जाते हैं, मतलब वो तो पूरे देश के बच्चे हो गए, उनको कोई दिक्कत नहीं है। एक्चुअली ये प्रोपोगंडा चलाया जाता है, उनको ये दिखाया जाता है कि आज के डेट में मैं आपको एकदम बहुत क्लियरिटी बता दूँ, ये जो भारतीय जनता पार्टी के जो दिहाड़ी मजदूर हैं, जो गुलाम हैं ना, उनको मुसलमानों से इतनी नफरत है कि मुसलमानों को नीचा दिखाने का कोई मौका नहीं छोड़ते हैं। ये आप देखेंगे मेरे ट्विटर्स पे, मेरे सोशल मीडिया साइट पे आके मेरी एक फ़ोटो चला लगा देंगे कि इनका माँ जुबैदा, बाप महमूद और बेटा विनय दुबे। तो क्या फ़र्क पड़ गया भैया, क्या फ़र्क पड़ गया? मेरा इसे लिखने से, पोस्टर बनाने से मेरा क्या बिगाड़ लिया तुमने? मुझे तो उल्टा आप लोगों ने मुसल एक्चुअल इन्होंने ही, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने मुसलमानों के दिलों में मुझे पहुंचाया। मैं इकलौता देश का ऐसा ब्राह्मण सनातनी हूँ जो मंदिर की आरती में भी लोग दुआएं करते हैं और नमाज में भी मेरी सलामती के लिए दुआएं करते हैं। मैं एकमात्र ऐसा अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूँ। कमा लीजिए ना आप भी इतना सब करके, एक, एक ऐसा आदमी दिखा दीजिए जिसके लिए आरती में भी प्रार्थना हो भगवान से कि हे भगवान विनय दुबे एकदम सुरक्षित रहे, और मुसलमान भाई रोज़ा इफ्तारी या इस समय दौरान में कहें कि भाई इस इंसान को सलामत रखें। मैं इकलौता, मैं सौभाग्यशाली हूँ इस देश की इस मिट्टी पे मुझे जन्म मिला है और इतना मोहब्बत लोगों से, हर तरफ के लोगों से मिलता है। मैं बाबा साहेब आम्बेडकर के चौ इस पे जयंती पे मैं जब जाता हूँ जन्मोत्सव पे, और वहाँ पे फूल की माला इनके बाबा साहेब आम्बेडकर को चढ़ाता हूँ। पटना के वहाँ पर आम एक है वहाँ पर हॉस्टल है, वहाँ पे मैं जाता हूँ, वहाँ पे दलित लोग मेरा सम्मान करते हैं।
दिखाया ये जाता है कि दलित और ब्राह्मणों की दुश्मनी चल रही है। मैं इकलौता ऐसा मुझे फील होता है कि मैं भारत के हर उस समाज में जाता हूँ जहाँ मुझे सम्मान मिलता है। और एक ये भारतीय जनता पार्टी के दिहाड़ी है, इनकी खुद की पार्टी में इनका सम्मान नहीं है, इनको नेता को कुर्सी नहीं दी जाती। मैं डिप्टी सीएम की बात कर रहा हूँ, आप भारतीय जनता पार्टी में उप मुख्यमंत्री बन जाइए, आपको स्टूल पे बिठाया जाता है, ये आपकी औकात है। और मैं बाकायदा आपके ऑफिस में आऊँ, मुझे सोफे पे बिठाया गया है, तो मैं कहीं ना कहीं उस उप मुख्यमंत्री से ज़्यादा ताकतवर हूँ।
नहीं, आपने जब ही कहा कि परिवर्तन प्रकृति का नियम है और बद, बदलाव आएगा ज़रूर, लेकिन देख रहे हैं कि हम केजरीवाल अगर कुछ कहते हैं तो उन्हें जुर्माना लगाया जाता है, राहुल गांधी को जो है दो साल की सज़ा दी जाती है, तो इस इंतहा तक गए हैं कि अदालत में भी फैसले बदल दिए जा रहे हैं, इस पर क्या कहना?
देखिए, सब चीज़ होता है सर। हिटलर के ज़माने में इससे ज़्यादा तानाशाही थी, ये तो कुछ भी नहीं है। जब हिटलर नहीं रुक पाया, इतने बड़े तोप जन नहीं रह पाए, लाखों लोगों को जहरीली गैस दे के, इंजेक्शन दे के मार दिया, वो इंसान जब नहीं टिक पाया, ये सब तो कुछ भी नहीं है सर। ये ना मतलब हम लोग जो सुबह गार्डन में घूमते तो नीचे जो घास पत्ती होती है ना, वैसे हैं ये, इनसे होता कुछ नहीं। अच्छा, राहुल गांधी को सज़ा दे के क्या बिगाड़ ली, सदस्य ले ली, उसका कद बढ़ गया देश के अंदर। लोगों को ये लगा कि यार देखो इसने सवाल पूछा, सिलेंडर की महंगाई का पूछा, अडानी के बाद में बोला तो उसको सस्पेंड करा दिया। लोगों में एक रिस्पेक्ट उसकी बढ़ी है। आप, आप डिग्री नहीं दिखाएंगे, पच्चीस हज़ार का जुर्माना लगाने, यार एक दस रुपये का प्रिंट आउट है यार, दिखा दो, क्या जाता था। पच्चीस हज़ार का जुर्माना ला पूरा देश अपना, मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पे ट्रेंड बन गया है, अब हर बंदा अपना वो लेके आया कि मोदी जी मेरा ये डिग्री है, आपका दिखाइए। क्या बिगाड़ लिया पच्चीस हज़ार में? पच्चीस हज़ार से ज़्यादा रील बन चुकी हैं।
नहीं, ये एक, एक, एक ताज्जुब की बात है, एक मौजूदा का ये कि हमारे प्रधानमंत्री अगर बाल नरेंद्र बनकर मगरमच्छ को पकड़ते हैं तो कोई नहीं देखता, फिर रेलवे स्टेशन पे चाय बेचते हैं तो कोई नहीं देखता, वो कॉलेज में पढ़ाई करते हैं तो कोई क्लासमेट नहीं रहता। ये किस टाइप के प्रधानमंत्री क्या
बस इन्होंने सारा चीज़ अकेले ही किया है। पूरे स्कूल में इकलौते स्टूडेंट थे, पूरे तालाब में अकेले मगरमच्छ पकड़ने वाले थे। इनके ना गुरु थे ना कोई टीचर थे, ना किसी ने पढ़ाया नहीं, लेकिन ये एमए डिग्री कर चुके हैं। होता है भैया, आप जब ताकतवर पोस्ट पे होते हो तो आप कुछ भी करा सकते हो।
इस तरह से बन जाते हैं।
मैं भी आऊँगा तो मैं भी पीएचडी करके डॉक्टरेट ले लूँगा सर, डॉक्टर विनय दुबे कहलाऊँगा, क्या जाता है। जब ऐसे ही करना है तो भाई कुछ भी करा लो मेरे से।
आप नौजवानों के आइकॉन हैं सर, बहुत सारे लोग आपको फॉलो करते हैं, आप नौजवानों को क्या पैगाम देना चाहिए?
देखिए, डरो मत, मेरा तो पहला कहना, मैं जानता हूँ कि ना मौत सबको आनी है। कोई कैंसर में मर जाएगा, कोई बाइक चलाते हुए एक्सीडेंट में मर जाएगा, किसी को गोली से मर जाना है, नहीं हुआ तो फांसी पे चढ़ा के सरकार आपको मार, मरना है ना। जितने दिन जियो शेर जैसा जियो यार, मतलब डर के क्या जीना है और क्या ही बिगाड़ लेंगे जब तक ऊपर वाला नहीं चाहेगा। आज एक ही चीज़ है कि कभी भी गलत के खिलाफ खुल के खड़े होइए। थोड़े समय परेशानी होती है लेकिन इतिहास के पन्नों में नाम चला जाता है। आज हम लोग चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, अशफाक उल्ला खान का नाम इसलिए लेते हैं कि उन्होंने कुछ ऐसा किया था।
मरने के लिए तो 135 करोड़ की आबादी रोज़ मर रही है सर। आपके पड़ोसी को पता नहीं होता कि आज जिसका जनाजा जा रहा है उसका नाम क्या था। कुछ ऐसा कर जाओ कि लोगों को आपका नाम इतिहास में रह जाए।
नहीं, विनय दुबे बेबाकी के साथ अपनी राय रखते हैं, लेकिन जिस कौम पर हालात आए हैं, खासकर मैं अगर मुस्लिम कौम की बात, यहाँ पर ना उलमा बोल रहे हैं, ना सियासी लीडर बोल रहे हैं, ना कोई जिम्मेदार बोल रहा है, ये खामोशी क्या कहती है सर?
देखिए, मैं पता नहीं मुझे क्यों ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा है कि आप लोग अत्याचार सह रहे हैं, इसके लिए सरकारें अत्याचार कर रही हैं। आप लोग I don't know किस गलत फहमी में हैं कि आपके साथ कोई नहीं है। आप लोग पता नहीं क्यों ये अफवाह या गलत फहमी अपने दिमागों में डाल के रखे हैं कि आपका कुछ नहीं हो सकता। ऐसा नहीं है। आप उस देश के उतने ही नागरिक हैं जितना कि नरेंद्र मोदी की दिवंगत माता जी हीराबाई थी। कोई ऐसा नहीं है कि उनकी नागरिकता अलग है, वो बड़ी है, आप छोटे हैं, आप सब एक समान हैं। फीलिंग करने की बात होती है। आप कभी देखोगे ना कि, कि एक कुर्सी पे गधे को बांध दीजिए, वो गधे बंधा रह जाएगा, उसको नहीं पता कि प्लास्टिक की कुर्सी मैं खींच के ले जा सकता हूँ। ये डर जब आपके अंदर से, डर नहीं है मतलब एक एक ऐसा फैक्टर है वो आपके अंदर बैठ चुका है,
ऐसा से कमतर यानी कि अपने आप को छोटा सा।
आपने छोड़ लिया है। आप देश के प्रधानमंत्री पद के दावेदारों में से हैं सर। आपको उतना ही वोटिंग राइट्स है, उतना ही शिक्षा का अधिकार है, उतना ही। अच्छा एक बात बताइए, भगवान ने आपके साथ भेदभाव नहीं किया, वही हवा हिंदू भी ऑक्सीजन ले रहा, आप भी ले रहे हैं। सूरज आपके लिए भी निकलता है, मेरे लिए भी निकलता है। गेहूं जो पैदा किया जाता है वही आप भी खाते हैं, मैं भी खाता हूँ। तो भेदभाव किस चीज़ का है? ये चीज़ अपने मन से निकाल लीजिए। जब प्रकृति आपके साथ भेदभाव नहीं कर रही तो देश तो आपका अपना है सर। और मैं तो कहता हूँ कि हर एक अन्याय के खिलाफ ना लड़िए डंके की चोट पे, क्या कर लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा। आज आपके लिए उमर खालिद जैसे लोग जेल में पड़े हुए हैं, उसको क्या शौक था, अच्छा खासा पढ़ रहा था, अच्छी खासी नौकरी ले लेता, चला जाता। सिर्फ उसका गलती यही था कि उसने अपने हुए ऊपर जो अपने कौम के ऊपर, अपने लोगों के ऊपर, संविधान के ऊपर जो हमले हो रहे थे उसके खिलाफ बोला। और आज देश उमर खालिद को बेलगावी में भी जानता है कि वो उमर खालिद नाम का कोई बंदा है। बस यही एक चीज़ है सर, वो जिस जिस दिन अपने आप निकल जाएगा ना।
ये आप विनय दुबे वो उमर खालिद की मिसाल पेश कर रहे हैं, लेकिन जो भी नाम लेता है उसे तो दहशतगर्द कहा जाता है सर उमर खालिद का।
सर देखिए, अंग्रेज़ों के समय में ना चंद्रशेखर आज़ाद और भगत सिंह भी दहशतगर्दी थे उनके नज़रों में। और ये जो आज जो सरकार में बैठे हैं ना, उस समय वो सरकार के अंग्रेज़ों के बहुत चहेते हुआ करते थे। समय बदला है, लोगों के वही है, कहने का नज़रिया अलग होता है। अगर आप किसी अच्छी चीज़ के लिए जनहित में लोगों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए अगर आप क्रांतिकारी हैं ना, तो आप आतंकवादी भी कहलाइए, कोई दिक्कत नहीं, उसमें आपको गर्व महसूस होगा। लेकिन अगर किसी को आप लड़वा के, हत्या करवा के, उनकी लाशें बिछा के अपने आप को राष्ट्रवादी और भक्त कहेंगे ना, तो इससे बड़ा दुख की बात और शर्मिंदगी वाली बात है।
ये राष्ट्रवाद की परिभाषा तो बदलती जा रही है ना।
हाँ, बदलती जाएगी। भारतीय जनता पार्टी के अड़ुए सलाह है, वही राष्ट्रवाद है इस समय हमारे देश में।
वॉशिंग मशीन भी है।
हाँ पूरा है सर। मैं आज चाहे कि जितने केस लूँ, कल को मैं भाजपा चला जाऊँ, सब माफ़ हो जाऊँगा, दस करोड़ महीने का कमाऊँ मैं आराम से। रोज़ ऑफर आता है सर कि विनय जी कहाँ उस तरफ हैं, इस तरफ आ जाइए, आपको तो क्या ही दे दिया जाएगा। लेकिन मैं जानता हूँ ना मेरा ज़मीर, मैं किस तरह से लोगों को मुँह दिखा पाऊँगा, उससे बढ़ के नहीं है ना मेरे पास। मैं दस करोड़ महीना कमा के मैं जब जलाया जाऊँगा ना चीते पे, एक रुपया भी मेरे साथ नहीं जाएगा सर। क्या मतलब है इसका?
आज मैं जहाँ जाता हूँ लोग मोहब्बत देते हैं। मैं एक भाजपा ज्वाइन करके या कोई पार्टी ज्वाइन करके एक इलाके का विधायक सांसद हो जाऊँगा। आज मैं पूरा देश जाता हूँ, पूरा देश मेरा सांसदी है, पूरा देश मेरी विधायकी की कॉन्स्टिट्यूंसी है। कहीं भी जाता हूँ लोग मोहब्बत करते हैं कि एमएलए मेरे लोकल एमएलए और मुझे खड़ा कर दीजिए, फ़र्क दिखता है सड़क पे सर। तो ये कमाया है और ये आप लोगों की मोहब्बत है। बस इतना ही है कि डरिए मत, खुल के एकदम बिंदास। ये डरपोक जो सामने बैठे हैं ना सरकार में, इतने डरपोक हैं कि भीड़ में आते हैं। एक मुसलमान, सोचिए बुज़ुर्ग सत्तर साल के मुसलमान की दाढ़ी काटने के लिए एक नौजवान को सोचना पड़ता है, वो अपने साथ दस नौजवान को जमा करता है। सत्तर साल का जिसका हाथ काँप रहा है उसके बुढ़ापे का, उसकी दाढ़ी काटने के लिए एक हिंदू मजबूत लड़का पच्चीस साल का, वो सोचता है कि नहीं यार अपने को और आठ दस लड़के की ज़रूरत पड़ेगी। सोचिए ये ये जज्बा है आपके कौम का कि एक बुजुर्ग का दाढ़ी काटने के लिए पच्चीस साल के दस हिंदू नौजवानों की ज़रूरत पड़ रही है और आप लोग एकदम निष्क्रिय पड़े हुए हैं, सोच रहे हैं कि क्या होगा। आपका एक सत्तर साल का बुजुर्ग जो है ना, वो पच्चीस कायर हिंदुओं पे ना भारी पड़ गया मेरे नज़र में। वो सत्तर साल के बुज़ुर्ग को आठ लोगों ने मिलकर दाढ़ी काट पाया। सोचिए बुज़ुर्ग के अंदर कितनी ताकत होगी कि पच्चीस साल के आठ ना बोलते हैं ना कायर हिंदू, एक बुज़ुर्ग पे हमारे धर्म में लिखा है कि औरतों पे और बुज़ुर्गों पे हाथ नहीं उठाया जाता। ये वो लोगों ने वो इसके लिए मैं कायर हिंदू कह रहा हूँ क्योंकि इन्होंने हमारे जो धर्म का जो नियम तोड़ा है ना, वहीं पे इनका ख़त्म हो गया है कि ये तो भाई ये कुत्ते और सुअर की जमात में आ गए, ये हिंदू में नहीं रहे, मैं मुसलमान में रहे। एक सत्तर साल का बुज़ुर्ग अगर उन आठ कट्टर बोलते हैं ना कायर हिंदुओं पे अगर भारी पड़ सकता है, आप लोग तो बीस करोड़ हो सर। और माँ भाजपा ये ठप्पा लगा के बोलती है कि इस देश में जो मुसल हिंदू है ना, उनकी कान फटती है मुसलमानों के नाम से। अगर हम थोड़ा सा टाइट कर ढील छोड़ दें ना तो मुसलमान हावी हो जाएगा। ये रिटर्न स्टेटमेंट, ये वर्ड लोकसभा राज्यसभा के अंदर अमित शाह जी, नरेंद्र मोदी से लेकर तमाम लोग कहते हैं कि इस देश में मुसलमानों से सबसे ज़्यादा खतरा हिंदू को है। तो ये तो नौबत है हमारे देश की। आपकी कौम बहुत ताकतवर है सर, लेकिन आप अपनी ताकत नहीं पहचानते।
बहुत बहुत शुक्रिया।
इस समय मैं बेलगाम हूँ और उस ऑफिस में बैठा हूँ जहाँ पर कुछ साल पहले जब मैं आया था तो एक क्रांतिकारी की शुरुआत हुई थी, एक क्रांति की शुरुआत हुई थी। ITTEHAD NEWS करके उसका नाम है। इस समय करीबन एक करोड़ के ऊपर व्यूज़ हो चुके हैं। दस साल का पूरा ये जर्नी है और सत्तर हज़ार सब्सक्राइबर्स के साथ ये आज भी प्रखर होकर बेलगाम से पूरे देश तक चीज़ों को पहुंचाता है। मैं तमाम इनके व्यूवर्स को कहना चाहूँगा या जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे कहना चाहता हूँ कि इनकी ना हाथ को ताकत दीजिए, क्योंकि जब तक आप इनका साथ नहीं देंगे या इनके चीज़ों को आगे तक नहीं पहुंचाएंगे, इनकी पूरी मेहनत बेकार हो जाती है। मैं खुद इनको फॉलो करता हूं और आप तमाम लोगों से कहता हूं कि हो सकता है आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जितना हो सकता है इनकी वीडियोस को शेयर करें, क्योंकि जो ज़मीनी हकीकत बेलगावी में हो रही है, कर्नाटका की स्थिति है, लोगों की स्थिति और ख़ास तौर पे जो देश के अंदर मुसलमानों की स्थिति है, उसको मुंबई दिल्ली तक पहुंचाकर वहां पर बुलंदी की आवाज़ के साथ जो इंसान पहुंचा रहे हैं, मेरे बगल में बैठे हैं। मैं तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुंचाएं।
शेयर करें और सब्सक्राइब करें।